हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ किस तरीके से आप बहुत ही फास्ट मैटर से कढ़ी बना सकते हैं। कढ़ी सभी लोगों को बहुत पसंद होती है। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से पकोड़े की कढ़ी बताने वाली हूँ। पकोड़े की कढ़ी बहुत ही टेस्टी लगती है और इसको बनाने में समय बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं कढ़ी बनाना।
वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। बेसन की पकौड़ी बनाने के लिए हमें सबसे पहले क्या-क्या सामग्री चाहिए। इसके लिए हमें बेसन चाहिए, दही चाहिए। आप चाहो तो दही से बना सकते हो, आप चाहो तो छाछ से बना सकते हो। यहाँ पर मैंने लिया है दो कटोरी बेसन और एक कटोरी छाछ, एक कटोरी दही। तो सबसे पहले मैं लूँगी एक बड़ी कटोरी बेसन और इस वाले बेसन का हम पकौड़ी बनाने के लिए थोड़ा सा घोल बना लेंगे। तो इन सारी चीज़ों को हम साइड में हटा देंगे और हम पकौड़ी के लिए थोड़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। पकौड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे एक कटोरी बेसन और सबसे पहले हम जो बेसन है उसको एक बाउल में डाल लेंगे और अब इसका घोल तैयार कर ले, कर लेंगे। तो घोल तैयार करने के लिए हमें लेना होगा एक गिलास पानी और पानी को हमें चम्मच से थोड़ा-थोड़ा डाल के इसका घोल तैयार करना है। इसमें हमें एक साथ ही ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये गीला हो जाएगा और हमारी पकौड़ी अच्छी नहीं बनेगी। तो हमें इसमें एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे तो हमें पता भी चल जाएगा कि घोल ज़्यादा पतला है या गाढ़ा है। तो हम आराम से इसमें ऊपर से और एक्स्ट्रा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अगर हम एक साथ पूरा पानी ऐड कर देंगे तो घोल ज़्यादा पतला हो जाएगा और हमारी पकौड़ी भी अच्छी नहीं बनेगी, सारा काम हमारा बिगड़ जाएगा। तो हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और इसको अच्छे से चम्मच से चला लेना है, यानी कि फेंट लेना है इसको, जिससे कि हमारा घोल बहुत ही अच्छे से सॉफ्टनेस के साथ तैयार हो जाए। तो आप देख सकते हो मैं कितने अच्छे से इसको चला रही हूँ। बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर हमें चेक कर लेना है कि इसमें ज़्यादा पानी तो नहीं है और ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसको चम्मच से अच्छे से चला लेना है। अच्छा सा इसका हमें पकौड़ी के लिए बढ़िया सा घोल तैयार कर लेना है। चम्मच से हमें इसको पाँच मिनट तक लगातार अच्छे से चलाते रहना है, जिससे कि हमारा घोल एकदम बढ़िया सा बन जाए। तो मैं इसको फटाफट से चला लेती हूँ। तो आप देख सकते हो हमारा घोल कितने अच्छे से बन रहा है। अभी भी मुझे थोड़ा गाढ़ा ही लग रहा है, तो मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड कर लूँगी और इसको चम्मच से बढ़िया से चला लूँगी। हमें इसको बहुत ही बढ़िया से फेंटना है, जब जिससे कि हमारे पकौड़ी में कोई भी कमी ना रहे और बहुत अच्छे से बन जाए। कभी-कभी हम क्या करते हैं, हाथ से पकोड़े वाले बेसन को घोल के और फटाफट से पकौड़े बना लेते हैं इसकी। तो ऐसे हमें नहीं करना चाहिए, हमें इसको चम्मच से 10 से 15 मिनट तक अच्छे से फेंट लेना है, जिससे कि हमारा घोल एकदम बढ़िया से मस्त बने। तो आप देख सकते हो मैंने इसको कितने अच्छे से फेंट लिया है चम्मच से। अब आप देख सकते हो इसकी लुकिंग कितने बढ़िया से ये बनके तैयार है। हमारा घोल एकदम बिल्कुल रेडी है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे, जिससे कि हमारा घोल बहुत बढ़िया और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी कितने अच्छे से बनके तैयार है। ना ये बिल्कुल ज़्यादा है और ना ही ये ज़्यादा गाढ़ा बना है, ना ही ज़्यादा पतला। तो अब मैं एक ढक्कन लेके इसको कवर करके रख देती हूँ 10 से 15 मिनट के लिए। अब मैं यहाँ पर लूँगी दही। दही मैंने एक कटोरी लिया है और एक लिया है मिक्सी का ग्राइंडर जाल। इसमें मैं हमारे दही को डाल देती हूँ। तो ये लीजिए, दही को मैंने ग्राइंडर जाल के अंदर डाल दिया है। अब मैं लूँगी हमारा एक कटोरी बेसन। मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी बेसन लिया है, तो इस बेसन को मैं चम्मच से दही के साथ ऐड कर देती हूँ और हमें इसको अच्छे से कर लेना होगा ग्राइंड। तो मैं यहाँ पे लेती हूँ इसका ढक्कन और इसको कवर करके अच्छे से ग्राइंड कर लेती हूँ, तब दिखाती हूँ आपको। तो ये लीजिए, हमारा बेसन और दही को मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब हमें इसको कोई मिक्सर मिक्सर से चलाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए मैंने इसको बढ़िया से कर लिया है, ना ही ज़्यादा पतला ना ही ज़्यादा गाढ़ा। अभी हम इसमें पानी भी ऐड करेंगे। तो ऐसे हमें इसको कर लेना है मिक्सी में थोड़ा सा चला के, जिससे कि अच्छे से दोनों मेल्ट हो जाएंगे, दही और बेसन। तो ये लीजिए, मैंने सारे इस दही और बेसन को ही बाउल में निकाल लिया है। अब मैं जो भी बचा है मेरा दही और बेसन उसको भी ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये देखिए मेरे सारे बेसन और दही को मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हो। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ सामग्री। तो यहाँ पे मैंने जो एक कटोरी छाछ ली थी उसको भी दही के साथ ऐड कर देती हूँ। छाछ मैंने मिक्स कर दी है। तो अब मैंने जिस कटोरी से छाछ ली थी वही कटोरी में मैंने डाला है पानी, और पानी करके सारी चीज़ों को अच्छे से कर लेती हूँ मिक्स, क्योंकि हमारी छाछ ज़्यादा खट्टी भी नहीं है और ज़्यादा मतलब मीडियम साइज़ की छाछ है। दही भी हमारा ज़्यादा खट्टा नहीं है। तो मैं इसमें दो कटोरी पानी डाल लेती हूँ और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अगर आप ज़्यादा पतली कढ़ी खाना चाहते हो तो आप इसमें और भी पानी एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो। यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया था, उसको बारीक बारीक से कट कर लिया है और 10-15 लहसुन की कली, दो हरी मिर्च और एक छोटे अदरक के टुकड़े को मैंने बारीक बारीक कूट लिया है। अब मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है। जो मुझे पकौड़ी फ्राई करने के लिए तेल चाहिए था, मैंने इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल दिया है। अब तेल हमारा बढ़िया से गर्म हो जाएगा तो अब हम इसमें बनाएंगे हमारी पकौड़ी।
तो ये देखिए तेल हमारा एकदम बढ़िया से गर्म हो गया है। तो अब देखते हैं हमारे मिक्स को जो हमने पकौड़ी के लिए बनाया था और उसको पंद्रह मिनट के लिए कवर करके रखा था। हमारे पंद्रह मिनट ख़त्म हुए। तो अब देखते हैं हमारे घोल को। ये देखिए हमारा घोल एकदम बढ़िया से रेडी है, ना ही ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है, बहुत अच्छे से बनके तैयार है। तो अब हम थोड़ा सा मैं पानी हाथ के पानी लगा के और एक पकौड़ी इसमें डाल के देखती हूँ कि तेल अच्छे से पका है कि नहीं। ये देखिए हमारी पकौड़ी एकदम बढ़िया से ऊपर आ रही है। तो अब मैं सारे तेल में पकौड़ी डाल देती हूँ, जिससे कि हमारी पकौड़ी एकदम बढ़िया से बन जाएंगी और अच्छे से सिक जाएंगी। तो फटाफट से मैं सारी कढ़ाई में डाल देती हूँ जितनी की इसके अंदर आएंगी। तो आप देख सकते हो सारी पकौड़ियों को मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, जिससे कि ये अच्छे से सिक जाएं। और हमें गैस को लो मीडियम फ्लेम पर ही रखना है, ज़्यादा फुल आंच पर हमें इन्हें नहीं सेकना है, नहीं तो हमारी पकौड़ियाँ ऊपर से सिक जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो ये देखिए हमारी पकौड़ी एकदम बढ़िया से अच्छा सा कलर इनमें आ गया है। तो अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ एक छलनी में। आप देख सकते हो ये कितने अच्छे से बन के रेडी हैं। तो अब मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए सारी पकौड़ियों को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब मैंने गैस पे रख दिया दूसरी कढ़ाई और अब इसमें मैं डाल देती हूँ कढ़ी बनाने के लिए एक बड़ा चम्मच तेल। तेल आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, अगर आप ज़्यादा तेल खाना पसंद करते हो तो आप ज़्यादा तेल इसमें डाल सकते हो। हम ज़्यादा ना तो हम ना तो ज़्यादा खाते तेल, ना ही कम खाते, बस मीडियम ही खाते हैं। तो मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच डाल दिया है। अब मैं इसको बढ़िया से गर्म होने देती हूँ, जिससे कि हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाए। तो ये देखिए तेल हमारा एकदम बढ़िया से गर्म हो गया है। तो मैंने इसमें डाल दिया एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ। अच्छे से पक चुके हैं हमारे सौंफ और जीरा। तो इसमें आधा चम्मच राई डाल दूँगी। राई भी हमारी बढ़िया से चटक रही है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी हमारे प्याज और इनको कर लूँगी अच्छे से मिक्स। तो ये देखिए प्याज हमारी बढ़िया से पक गए हैं। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी हमारे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें मैंने दो मिर्ची भी डाली थी और सारी सामग्री को अच्छे से कर लूँगी मिक्स। तो आप देख सकते हो हमारे प्याज और मिर्ची बढ़िया से पक चुके हैं। सारा पेस्ट हमारा अच्छा सा पक चुका है। मसाले हमारे बढ़िया से पक गए हैं, प्याज मिर्ची। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे छाछ और बेसन को। तो ये लीजिए छाछ और बेसन को हम कर देंगे इसमें मिक्स। और छाछ और बेसन को हमें लगातार चलाते हुए इसको चलाना है, बिल्कुल भी हमें इसको नहीं छोड़ना है। अगर हम इसको बीच में छोड़ देंगे, नहीं चलाएंगे, तो ये हमारी छाछ है ये फट जाएगी और बिल्कुल भी हमारी कढ़ी अच्छी नहीं बनेगी। तो हमें छाछ को लगातार अच्छे से चम्मच से चलाते रहना है, बिल्कुल भी इसे हमें बीच में नहीं छोड़ना है। छाछ को हमें लगातार कब तक चलाना है, जब तक कि इसमें एक उबाल अच्छा सा ना आ जाए, तो हमें इसे लगातार चलाते रहना है। तो आप देख सकते हो अभी भी इसमें कोई भी उबाल नहीं आया है। मैंने इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ा है, मैं इसको लगातार से चला रही हूँ।
अब मैं इसमें ऊपर से ऐड कर दूँगी एक चम्मच नमक और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, जिससे कि हमारी सब्ज़ी का कलर एकदम बढ़िया सा आएगा और हमारी सब्ज़ी एकदम मस्त बनेगी। तो आप देख सकते हो चलाते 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 हमारी सब्ज़ी में एक बढ़िया सा कलर आ गया है और एक हल्का सा उबाल हमारी कढ़ी में धीरे धीरे आ रहा है। तो अब मैं इसमें ऊपर से ऐड कर दूँगी कुछ मसाले, जिसमें मैंने लिया एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इनको अच्छे से कर लेती हूँ मिक्स। और अभी भी हमें इसको पाँच मिनट तक और अच्छे से उबालना है। तो ये देखिए हमारी कढ़ी अच्छे से उबल रही है मसालों के साथ। मैं इसको अभी और चला लेती हूँ अच्छे से। तो बढ़िया से हमारी कढ़ी उबलने लग गई है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारी बनी हुई पकौड़ी जो मैंने प्लेट में निकाल के रखी थी। सबको कढ़ाई में डाल देती हूँ और अच्छे से कढ़ी के साथ इन्हें भी उबलने देती हूँ, जिससे कि हमारी पकौड़ी भी बहुत अच्छी कढ़ी के साथ सॉफ्ट हो जाएँगी और खाने में बहुत टेस्टी लगेंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी पकौड़ी को मैंने कढ़ी के अंदर डाल दिया है और अच्छे से फूल फूल के ऊपर ऊपर आ रही है कढ़ी के साथ। कढ़ी हमारी एकदम बढ़िया से उबल रही है। तो आप देख सकते हो इसकी लुकिंग कितने अच्छे से कंसिस्टेंसी बनी है कढ़ी की और ये बढ़िया से उबल रही है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। इसको मैंने हाथ से मसल के थोड़ा सा ठीक कर लिया था, तो ऊपर से मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। कस्तूरी मेथी से इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और टेस्ट इतना अच्छा आता है कि पूछिए मत ही। तो ये देखिए हमारी कढ़ी का कलर कितने अच्छे से बनके तैयार है हमारी कढ़ी। आप देख सकते हो इसकी लुकिंग कितनी अच्छी लग रही है देखने में पकोड़े कढ़ी। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये पकौड़ी की कढ़ी खाने में इतनी टेस्टी लगती है कि आप इसे रोटी पराठा किसी के भी साथ खा सकते हो। अगर आप इसको थोड़ी ठंडी होगी तो ये और थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। अगर आपको ज़्यादा पतली कढ़ी पसंद है तो आप छाछ में और थोड़ा पानी ऐड कर लीजिए। मैंने इसको ज़्यादा ना तो पतली ही बनाया है और ना ज़्यादा गाढ़ी बनाया। अभी ये थोड़ी ठंडी होगी तो ये और गाढ़ी हो जाएगी। तो अब मैं इस स्टेज पर गैस को कर देती हूँ बंद, क्योंकि हमारी कढ़ी बहुत ही अच्छे से उबल रही है और अच्छे से खींच खींच के थोड़ी कम हो गई है। तो अब मैं गैस को बंद करके इसे नीचे उतार लेती हूँ और इस कढ़ी को मैं निकाल लूँगी सर्व करने के लिए एक बाउल में। तो आप देख सकते हो मैं इसे फटाफट से इसमें सर्व कर लेती हूँ। तो ये लीजिए भाई हमारी गर्मा गर्म पकौड़ी की कढ़ी है एकदम बिल्कुल रेडी। अरे भाई अभी हमारी कढ़ी रेडी नहीं है, अभी हमें थोड़ा सा इसमें मसाला मसाला मिक्स करके अभी हमें इसमें थोड़ा सा तड़का और लगाना है। तो तड़के के लिए हम लेंगे एक तड़का पैन और इसमें मैंने दो छोटे चम्मच तेल डाल दिया है। तेल हमारा बढ़िया से गर्म है तो मैं इसमें डाल दूँगी एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा हमारा एकदम बढ़िया से पक चुका है तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक छोटा चम्मच हींग और गैस को कर दूँगी थोड़ा कम, जिससे कि हमारे मसाले जले नहीं।
तो अब मैं इसमें ऊपर से ऐड कर दूँगी दो मोटी वाली लाल मिर्च। आप चाहो तो सूखी वाली भी डाल सकते हो, जो आपको अच्छा लगे। और इनको अच्छे से गर्म होने देती हूँ। ऊपर से ऐड कर दूँगी थोड़े से कड़ी पत्ते, दस पंद्रह।
कड़ी पत्ते हमारे अच्छे से चटकने लग गए हैं, आप देख सकते हो। अब मैं गैस को कर दूँगी बंद और इसमें ऊपर से डाल दूँगी मोटी लाल मिर्च कुटी हुई। आप चाहो तो डाल सकते हो, अगर नहीं चाहो तो नहीं डाल सकते। तो ये देखिए मैंने मिर्ची इसमें डाल दी है। अब मैं गैस से इसको नीचे उतार लेती हूँ और अब चलती हूँ हमारी कढ़ी की तरफ।
अब हम इसे डालेंगे कढ़ी के ऊपर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कढ़ी के ऊपर मैंने सारे तड़के को डाल दिया है। अब मैं लूँगी एक छोटा चम्मच और इनको अच्छे से थोड़ा सा मिला लेती हूँ कढ़ी में तड़के को, जिससे कि हमारी कढ़ी का टेस्ट और भी दुगना हो जाएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी गर्मा गर्म पकौड़ी की कढ़ी है बिल्कुल रेडी। अब आप इसे सर्व कर सकते हो और मुझे कमेंट में बताओगे कि मेरी कढ़ी कैसी बनी और आप कब बनाने वाले हो इस पकौड़े की कढ़ी को। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो like, comment, share and subscribe.